ਸਤਿ ਸ਼੍ਰੀ ਅਕਾਲ ਸਾਰਿਆਂ ਨੂੰ, ਕੀ ਹਾਲ ਚਾਲ? मैं IRONJEET SINGH पर फिर न्यू वीडियो। तो आज की वीडियो में हम बात करेंगे जी उन स्टूडेंट्स के लिए जिनकी फ़ाइल बहुत पहले से अप्लाई करी हुई है जिन्होंने, और एम्बेसी में अभी भी प्रोसेसिंग टाइम उन्हें दे ही जा रहे हैं, दे ही जा रहे हैं और उनको कोई अभी रिवर्ट नहीं मिला, उनको क्या करना चाहिए उस चीज़ पे बात करेंगे। और दूसरी जो लेटेस्ट अपडेट आई है International Students के लिए, और जैसे कि मैंने आपको पिछली वीडियोस में बोला था कि आपको थोड़ा सा पेशेंस रखना है और जैसे ही कोविड की सिचुएशन ओके होगी तो हर एक चीज़ को अच्छे से वो टाइम देंगे और अच्छे से आपकी जो फाइल है प्रोसेस करेंगे और आपको जल्द से जल्दी अप्रूवल मिलेंगे हर एक चीज़ के। तो ये सारी चीज़ों के बारे में बात करेंगे, कौन कौन सी अपडेट आई है और उन स्टूडेंट्स को क्या करना चाहिए, तो इस वीडियो में मैं बताऊंगा आपको, और वो वो चीज़ों को आपको फॉलो करना है। बहुत ही सिंपल सी चीज़ है। तो अब हम करते हैं जी वीडियो स्टार्ट। वीडियो स्टार्ट करने से पहले लाइक करें और सब्सक्राइब करें चैनल को, कमेंट करके ज़रूर बताएं वीडियोस कैसी लग रही हैं। और थोड़ा सा मैं लेट हो गया था क्योंकि मैं शिफ्टिंग कर रहा हूँ अपने घर की, तो इसलिए आज मैं थोड़ा सेट हूँ, तो इसलिए I thought कि अब वीडियो बनानी चाहिए। तो अब करते हैं जी हम video start. So let's go. So सबसे पहले बात करते हैं जी उन स्टूडेंट्स की जिन्होंने बहुत पहले की फ़ाइल लगाई हुई है और अब तक उनको कोई अपडेट नहीं आई है। तो क्या रीज़न्स है, क्या करना चाहिए उनको? रीज़न्स यही है कि कोविड करके बहुत ज़्यादा एप्लीकेशंस उनके पास हो गई हैं और उन, उनके पास इतने ज़्यादा वर्कर्स नहीं थे कि वो हर एक चीज़ को देख सकें। और स्पेशली उन स्टूडेंट्स को बहुत ज़्यादा दिक्कत आ रही है जिन्होंने बहुत पहले से, जैसे मार्च या अप्रैल या उसके बाद जो 2020 में उन्होंने फ़ाइल लगाई हुई है और उनको कोई अपडेट नहीं मिला। तो उनको बस ये चीज़ करनी है जो मैंने अपनी पिछली वीडियोस में भी बोला है, क्योंकि canada डॉट सी ए पे जो उनकी साइट है उन्होंने भी ये चीज़ को मेंशन किया है कि अगर आप अपनी फ़ाइल में कोई भी अपडेट कर रहे हो या फिर कुछ भी कर रहे हो या फिर आप वेट कर रहे हो तो हमें प्लीज़ वेब फॉर्म के थ्रू इन्फॉर्म करें, because जितनी भी अभी फाइल्स हैं उनके पास इतनी ज़्यादा पेंडिंग फाइल्स पड़ी हैं, वो हर एक फ़ाइल को अभी गो थ्रू नहीं कर रहे हैं। तो जितने भी वेब फॉर्म के थ्रू उनको अपडेट्स आ रहे हैं वो उन, उन चीज़ों पे फॉलो अप कर रहे हैं। तो उनको आप वेब फॉर्म के थ्रू बताएं कि हम स्टिल वेट कर रहे हैं अपनी प्रोसेसिंग का, हम अपने वीज़ाज़ का, तो उनको बताएं इस चीज़ के बारे में वेब फॉर्म के थ्रू। और अगर वेब फॉर्म के थ्रू आपको कोई भी हेल्प चाहिए होगी तो मुझे कमेंट करके या फिर मुझे डीएम करके बताएं, उसको मैं अच्छे से रिवर्ट करूंगा और आपको बताऊंगा आपको क्या क्या करना है। तो वेब फॉर्म के थ्रू उनको बताएं कि हम इस सिचुएशन में आए हैं और अब हम क्या करें, हमने ऑलमोस्ट अप्लाई कर दिया, क्योंकि I thought इस चीज़ के बारे में कोई बात नहीं कर रहा है, तो I thought कि इस चीज़ के बारे में आपको बताना चाहिए। तो आप वेब फॉर्म के थ्रू अपडेट करें उनको। और यही है जी अभी रीज़न चल रहा है जो कोविड करके, यही सबसे बड़ा रीज़न है कि फ़ाइल्स में इतना ज़्यादा प्रोसेसिंग टाइम हो गया है। लेकिन जो सेकंड पॉइंट है वो इसी के लिए है कि जो अपडेट आई है International Students के लिए, जो W W dot Canada dot C A पे उन्होंने अपडेट दिया है, वो है हमारा सेकंड पॉइंट। बात करते हैं जी उसके बारे में। तो सेकंड पॉइंट में हमारे में यही है कि जो कैनेडा डॉट सी ए पे जो अपडेट आई है, जो अभी यहाँ पे चलेगा, आप अच्छे से देखना उसको। तो इस अपडेट में जो जो चीज़ें उन्होंने बोली हैं उसको मैं, उसको मैं लिंक में भी डाल दूंगा और आपको देखें इसको और अच्छे से पढ़ें। इन्होंने भी वेब फॉर्म के थ्रू बोला है और सबसे अच्छी बात इन्होंने स्टडी परमिट को नाइन वीक्स दे दिए हैं कि नाइन वीक्स के अंदर अंदर आपकी जो PROCESSING TIME है, जो जितने भी स्टूडेंट्स अप्लाई कर रहे हैं इस चीज़ के लिए, स्टडी वीज़ाज़ के लिए, स्टडी परमिट के लिए, उनकी अपडेट नाइन वीक्स में आ जाएगी। तो ये बहुत अच्छी न्यूज़ है क्योंकि पहले ट्वेंटी एट वीक्स था, उससे पहले थर्टी टू वीक्स था, तो बहुत ज़्यादा अच्छी एक न्यूज़ है। तो आप पेशेंस बनाए रखें और believe in you and believe in God, you know God के प्लान बहुत ज़्यादा डिफरेंट होते हैं। तो अब आप सिर्फ वेट करें अपनी फ़ाइल का और वेब फॉर्म के थ्रू प्लीज़ उनको इन्फॉर्म करें। मैं हमेशा यही हर वीडियो में बोल रहा हूँ, जितनी भी मैं इन्फॉर्मेशन वीडियो बना रहा हूँ उसमें वेब फॉर्म के थ्रू अपनी जो भी फाइल में अपडेट कर रहे हो तो उनको बताएं प्लीज़। तो ये थी जी दोनों अपडेट्स और दोनों जो मैंने आपको चीज़ें बताई। तो I hope आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। अगर आपको कोई भी क्वेश्चन इस चीज़ के बारे में तो प्लीज़ कमेंट एंड आपको मिलता हूँ मुझे नेक्स्ट वीडियो में। Till then stay healthy and stay happy. Bye bye.